पिछली जो क्लास रही उसके अंतर्गत हमने वायुमंडल की संरचना के बारे में बात आज करेंगे। कल हमने उसके कंपोजिशन के बारे में बात की कि कंपोजिशन किस प्रकार से रहता है, कौन-कौन सी गैसें मिलकर वायुमंडल की संरचना एवं संगठन में सहयोग करती है। आज की जो क्लास रहेगी उसके अंतर्गत हम मुख्य रूप से बात करने वाले हैं इसके संरचना या स्ट्रक्चर के बारे में। वैसे अगर बात करें कि स्ट्रक्चर्स क्या होता है, इसको हम इस प्रकार से कह सकते हैं कि अर्थ के चारों तरफ कई प्रकार के कुछ सेल्स है, कुछ खोल है। जैसे कि हम ओनियन लेते हैं, प्याज लेते हैं और प्याज के जैसे जैसे छिलके उतारते हैं बीच में सेंटर होता है। या फिर हमने जब अर्थ का इंटीरियर पार्ट देखा था तब हमने देखा कि, कि सबसे जो अंदर का जो भाग है, जैसे कि एप्पल के अंदर सीड रहता है या गुआवा का जो कह सकता है कि मेन जो सेंटर पॉइंट सीड वाला जो एरिया रहता है, वैसे ही अर्थ का इंटीरियर पार्ट है। तो इंटीरियर पार्ट को अगर हम अर्थ मान लें तो अर्थ के चारों तरफ जिस प्रकार से किसी फल के छिलके होते हैं, वैसे ही जब विभिन्न प्रकार की गैसों वाली, विभिन्न प्रकार की जलवायु विशेषताओं वाली जो परतें मिलती हैं, उन्हें हम वायुमंडल की परतों के नाम से जानते हैं। अब ये लेयर कैसे पता चला लेयर है? अब देखिए कोई ट्रांजिशनल जोन होता है। ट्रांजिशनल जोन का अर्थ हो गया कि जैसे कि हमने रखा, हम राजस्थान के अंतर्गत किसी क्षेत्र में घूमते हैं तो हम बेसिकली देखते हैं कि किसी क्षेत्र को गोडवाड़ कहा जाता है, किसी को मारवाड़ कहा जाता है, किसी को ढूंढाड़ कहा जाता है, किसी को मेवात कहा जाता है। तो ये रीजनल नाम हमने किस प्रकार से दिया? राजस्थान के संदर्भ में एक कहावत है कि यहाँ पर हर दस कोस पर, कोस पता है तीन किलोमीटर में एक कोस होता है, हर दस कोस पर यहाँ पर आपको भाषा, खान पान और रीति रिवाज में परिवर्तन देखने को मिलते हैं। आप जिस क्षेत्र में रहते हैं वहां के कुछ शब्द और कुछ भाषाएं अलग हैं। मैं जहां पर रह रहा हूं वहां के कुछ शब्द और भाषाएं अलग-अलग हैं। यहाँ पर आप देखेंगे कि आप में से कई ऐसे हैं जो राजस्थान के अलग-अलग कोनों से हैं। कोई ढूंढाड़ क्षेत्र से है, कोई मारवाड़ से है, कोई गोडवाड़ से है। एक छोटा सा उदाहरण देखेंगे कि ये परिवर्तन किस प्रकार से आता है। मैं ट्रांजिशनल जोन को समझा रहा हूं कि इस प्रकार से ट्रांजिशनल जोन होता है। ट्रांजिशनल जोन का अर्थ हो गया कि जब हम एक क्षेत्र की विशेषताओं से थोड़ी दूसरे क्षेत्र की विशेषताओं को अलग करते हैं। एक छोटा सा एक उदाहरण है, जैसे कि मैं रानी से 30 किलोमीटर दूर हूँ, रानी से 30 किलोमीटर दूर हूँ और मैं जहां अभी बैठा हूँ वह उदयपुर से पाली की तरफ जाने वाला जो नेशनल हाईवे, जो स्टेट हाईवे है 67 के पास ही मेरा गांव है।
सोमेश्वर रेलवे स्टेशन हमारे नजदीकतम पड़ता है। हम यहाँ पर जो पीछे जो होता है, पीछे ही, उसको हम लारे कहते हैं हमारी भाषा में, कि लारे कोई है। बीस किलोमीटर दूर हूँ। रानी और रानी के आसपास या फालना या बाली के बेल्ट में मैं पहुँचता हूँ तो आप देखेंगे कि वहाँ पर इसी चीज़ को पुटे कहा जाता है। ठीक है, कोई ज़्यादा विशेष फ़र्क नहीं है। तो ये तो एक छोटा सा मैंने उदाहरण दिया, उसी प्रकार से कई प्रकार के उदाहरण देखने को मिल सकते अब मैंने कहा कि ट्रांजिशनल जोन किस प्रकार से होता है। ट्रांजिशनल जोन का अर्थ हो गया कि जैसे कि आप में से कई विद्यावाड़ी से पास आउट है, कुछ शोभ मंडल यानी कॉलेज में पढ़ती है और कुछ समताप मंडल यानी विद्यावाड़ी की किसी स्कूल में पढ़ती है। ठीक है, बीच में एक ट्रांजिशनल जोन है। जब हम इसके पास रहेंगे, कॉलेज के पास रहेंगे, तो उसके आसपास में आपको कॉलेज की यूनिफॉर्म वाले पहने हुए बहुत सारी बालिकाएँ देखने को मिलेगी। और जब हम स्कूल के पास जाएँगे तो स्कूल यूनिफॉर्म में, इंग्लिश मीडियम के पास जाएँगे तो इंग्लिश मीडियम वाले स्कूल की यूनिफॉर्म ज़्यादा देखने को मिलेगी। और इस तरफ़ कॉलेज, इस तरफ़ मैं हिंदी मीडियम बना देता हूँ कि हिंदी मीडियम है, तो वहाँ पर भी आपको उस यूनिफॉर्म की बालिकाएँ ज़्यादा देखने को मिलेगी। लेकिन एक बीच का ट्रांजेक्शन जोन, ये मैंने बना दिया ट्रांजेक्शन जोन। मैं इस ट्रांजेक्शन जोन को जैसे जैसे पार करूँगा तो ये प्लस होता जाएगा, और जैसे जैसे इस तरफ़ जाऊँगा तो यहाँ की जो विशेषता है वो कम देखने को मिलेगी। यानी इस बीच वाले क्षेत्र को, जैसे कि मैं न्यू बिल्डिंग को मान लेता हूँ, न्यू बिल्डिंग जो बनी है उसके आसपास में आपको मिक्स दिखेगी बालिकाएँ, यानी कुछ हिंदी मीडियम की भी मिलेगी, कुछ अंग्रेज़ी माध्यम की भी मिलेगी और कुछ कॉलेज की बालिकाएँ भी मिलेगी। आपको तीनों ही यूनिफॉर्म देखने को मिलेगी। जैसे ही मैं इस तरफ़ बढ़ूँगा तो मुझे कॉलेज यूनिफॉर्म देखने को मिलेगी, इस तरफ़ बढ़ूँगा तो स्कूल यूनिफॉर्म देखने को मिलेगी। लेकिन बीच में सभी जगह की विशेषता दोनों की, यानी इधर की भी विशेषता देखने को मिल रही है और इधर की भी विशेषताएँ हमें देखने को मिलती है। इस प्रकार का जो क्षेत्र होता है उसे हम संक्रमण क्षेत्र कहते हैं। संक्रमण क्षेत्र, ट्रांजिशनल जोन उसे कहते हैं। अब हर एक लेयर की कुछ विशेषता है, जैसे कि कुछ विशेषताएँ क्षोभ मंडल की है, कुछ विशेषताएँ समताप मंडल की है, लेकिन बीच में जहाँ पर एक लाइन जो इन दोनों ही लेयर को डिवाइड करेगी। अब डिवाइड किस प्रकार से करेगी कि जिस लाइन को मैं वैसे ही इसको मैंने पार करके मैं इस तरफ़ आया तो मैं देखूँगा कि मुझे समताप मंडल की विशेषताएँ ज़्यादा देखने को मिल रही है, और जब मैं इस तरफ़ जा रहा हूँ तो मुझे क्षोभ मंडल की विशेषताएँ देखने को मिलती है। तो बीच में एक ट्रांजिशनल जोन होता है, उसे हम पॉज कहते हैं। P A U S E, mouse से सही नहीं लिखा जा रहा है, पॉज। ठीक है, इसी प्रकार से इसके बीच में भी एक मुझे ट्रांजिशनल जोन देखने को मिलेगा, यहाँ पर भी मुझे एक ट्रांजिशनल जोन देखने को मिलेगा, जहाँ पर दोनों ही विशेषताएँ देखने को मिलेगी। या फिर हम कह सकते हैं कि ये ट्रांजिशनल जोन इस प्रकार का क्षेत्र है जहाँ पर जिस लेयर की जो विशेषता है वो हमें थोड़ी सी कम होती हुई नजर आएगी। इसको मैं यहाँ पर व्हाइट बोर्ड में समझाऊँगा। आज की क्लास थोड़ी सी लंबी हो सकती है, मैं चाहूँगा कि आज ये टॉपिक पूरा को पूरा क्लियर हो जाए, तो पेशेंस के साथ बैठे, नाश्ता अगर करना है तो करके बैठे। यहाँ पर यहाँ बना देता हूँ, ये हमारा अर्थ है और अर्थ से मैं यहाँ ऊपर की तरफ बढ़ा। सबसे पहले मेरा ट्रोपोस्फेयर आया, फिर मेरा स्ट्रेटोस्फेयर आया और फिर मैंने बना दिया यहाँ पर एक, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ। सबसे पहले जो मेरी परत है उसे हम क्षोभ मंडल कहते हैं। क्षोभ मंडल, क्षोभ मंडल या इसे मैं ट्रोपोज कहता हूँ, ठीक है, ट्रोपोस्फेयर। उसके बाद ये हमारा अर्थ है, ये भी याद रखिएगा, हम अर्थ से देख रहे हैं, अर्थ से देख रहे हैं यानी पृथ्वी से हम देख रहे हैं, और पृथ्वी से जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ बढ़ेंगे तो सबसे पहले मुझे क्षोभ मंडल देखने को मिलेगा। क्षोभ मंडल से ऊपर जाऊँगा तो वहाँ पर मुझे समताप मंडल, ठीक है, समताप मंडल के बाद मुझे मध्य मंडल और मध्य मंडल के बाद मुझे बाह्य मंडल, एक्सोस्फीयर, मेसोस्फीयर, इसको मैं इंग्लिश में कह देता हूँ, ये आपका troposphere, stratosphere, mesosphere and exosphere, ठीक है। ये तो मैंने बना दिए, लेकिन बीचों बीच में आपने देखा होगा कि मैंने कुछ एक ट्रांजिशनल जोन बनाए। ट्रांजिशनल जोन का अर्थ हो गया, मैंने यहाँ पर एक रेड लाइन से ये बनाया, ये एक ट्रांजिशनल जोन है, ये ट्रांजिशनल जोन है, ट्रांजिशनल जोन है। जो ट्रांजिशनल जोन होते हैं उसको हम सीमा कहते हैं, सीमा, बाउंड्री, या इसे इंग्लिश में हम कहते हैं ये पॉज है, ठीक है। तो जो क्षोभ मंडल और समताप मंडल के बीच में एक ऐसा संक्रमण क्षेत्र आता है। संक्रमण क्षेत्र क्या होता है, मैंने कॉलेज के उदाहरण के माध्यम से आपको बताया, जहाँ पर दोनों की विशेषता यानी क्षोभ मंडल की तो जो विशेषताएँ हैं कम होगी और धीरे धीरे समताप मंडल की विशेषताएँ देखने को मिलेगी। तो इस मंडल को हम क्या कहेंगे, क्षोभ सीमा। क्या हो जाएगी, क्षोभ की सीमा, ठीक है, या फिर इसको कह सकते हैं कि ये ट्रोपोपॉज कहलाएगा, ठीक है। इसी प्रकार से जब हम समताप मंडल से मध्य मंडल की तरफ जाएँगे तो यहाँ पर आएगा समताप की सीमा, समताप की सीमा, या फिर इसको हम कह सकते हैं ये है स्ट्रेटोपॉज। इसी प्रकार से मैं यहाँ पर आया, जो मध्य मंडल से बाह्य मंडल की तरफ़ जा रहा हूँ, तो ये रहेगा मध्य सीमा, मध्य सीमा, या इसे मैं कहूँगा मीजोपॉज। ठीक है, इसके बाद लास्ट फाइनली बाह्यमंडल की कोई सीमा नहीं है, पूरा का बाह्यमंडल एग्जॉस्फेयर पूरा का पूरा है, और फाइनली मैं यहाँ पर पहुंचूँगा तरफ़, ये हमारा होगा सूर्य, यानी सूर्य से या फिर पृथ्वी से, पृथ्वी से जब हम सूर्य की तरफ़ जाएँगे तो हमें रास्ते में कौन-कौन से स्टेशन पार करने पड़ेंगे। हम पृथ्वी से ऊपर गए तो सबसे पहले हम क्षोभ मंडल में जाएँगे, फिर क्षोभ सीमा तक पहुँचेंगे, क्षोभ सीमा के बाद हम समताप मंडल में प्रवेश करेंगे, स्ट्रेटोस्फेयर में प्रवेश करेंगे, फिर स्ट्रेटोज का पोज यानी सीमा क्षेत्र आएगा, फिर मध्य मंडल आएगा और फिर हमारा बाह्य मंडल आएगा और फिर लास्ट में हमारा हम सूर्य की तरफ़ धीरे-धीरे बढ़ रहे हैं। ठीक है, और यही जो कह सकते हैं कि बीच में विभिन्न प्रकार की जो परतें पाई जाती हैं उन्हें वायुमंडल की परतें कहा जाता है। इतना काफी है। और अब हम समझते हैं विभिन्न परतों की, हर परत की कुछ विशेषताएँ हैं और हर परत की इन विशेषताओं को हम पढ़ते जाएँगे और समझते जाएँगे कि ये विशेषताएँ किस प्रकार की हैं। सर्वप्रथम जो वायुमंडल की जो परतों के बारे में जो जानकारी दी गई थी, कहा जाता है कि 1754 में, 1754 में, सत्रह सौ चौवन में एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम था मैरान। मैरान ने सबसे पहले ये क्लासिफिकेशन दिया कि कुछ लेयर्स जो है उससे बना हुआ एक एटमॉस्फेयर है जो पृथ्वी को चारों ओर से घेरा हुआ। वो कहता है उस लेयर को किस प्रकार से बताया, उन्होंने बताया सबसे लोअर लेयर यानी सबसे निचली परत, जो सबसे पहली परत है जो पृथ्वी के बिल्कुल पास है, वो कहता है कि ये 10 से 12 किलोमीटर की ऊंचाई तक फैली हुई है और जितने भी जो तूफान वगैरह आते हैं वो इसी सीमा के अंतर्गत आते हैं।
फिर उसके बाद उसने इंटरमीडिएट लेयर को बताया, मध्यवर्ती परत। वो कहता है कि वो परत 10 से या 10-12 से 80 किलोमीटर तक फैली है। फिर उसके बाद उन्होंने अपर लेयर बताई, उसके बारे में कहा कि वो 80 किलोमीटर से 1000 किलोमीटर से भी अधिक ऊंचाई पर फैली हुई है। लेकिन ये विचार काफी काल्पनिक माने गए। उसके बाद कई वैज्ञानिक आए, जब 1902 में ट्रोपोस्फेयर या ट्रोपोपॉज जो है शोभ सीमा तथा स्ट्रेटोस्फेयर के बारे में जब प्रमाण दिए गए, उसके बाद ये धीरे-धीरे इनका क्लासिफिकेशन सही तरीके से हो रहा। अगर कंट्रीब्यूशन की बात करें तो वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन है, उसने उन्नीस सौ बासठ में अपने कई रिसर्च पेपर दिए, जिसके अंतर्गत डिजरेंस डी बर्ट, Napier Shaw, Picardo, Friendly, Canley, Heaviside, Ferrel, कई ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने इसकी परतों के बारे में जानकारी दी। सबसे पहले जो परत आती है, हमने कहा परतों के बारे में मैंने बता दिया कि हम मुख्यतः इसको चार भागों में डिवाइड करते हैं। ठीक है, ये क्लासिफिकेशन ऐसे भी कर सकते हैं, नहीं तो इसको बाह्यमंडल एक्सोस्फीयर कर सकते हैं। सबसे पहले आता है T S M and T, ठीक है, थर्मोस्फेयर, या इसको अर्थ लगा देता हूं मैं यहाँ पर, अर्थ से troposphere, stratosphere, mesosphere and thermosphere. तापमंडल, तापमंडल क्यों है कि इधर क्या है, इस तरफ तो हमारी अर्थ हो गई, इस तरफ अर्थ है और इस तरफ क्या है हमारा सन है। तो अर्थ से हम सन की तरफ जिस प्रकार से बढ़ेंगे तो टेम्परेचर का इंक्रीज होना ही है। अब इसी टेम्प थर्मोस्फेयर को दो भागों में डिवाइड कर दिया, एक आइनोस्फेयर और एक हो गया एक्सोस्फेयर। अब प्रश्न उठता है कि हमने तो छोटी क्लासों के अंतर्गत ओजोन मंडल को भी पढ़ा था, पढ़ा था ना कि एक ओजोन मंडल भी होता है, लेकिन वो कहाँ गया? तो मैं आपको बता देता हूं कि ओजोन मंडल नाम की कोई परत नहीं, ओजोन मंडल नाम की कोई परत नहीं है। क्यों नहीं है, आगे की स्लाइड में देखेंगे कि किस प्रकार से ओजोन की स्थिति या ओजोन नहीं पाई जाती। अब हम बात करते हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं, ये है हमारी परतें, structure of atmosphere. The atmosphere can be studied as a layered entity, each layer having its own peculiar characteristics, यानी इनकी खुद की कुछ विशेषताएं होती है। देखिए यहाँ पर धीरे से छोटा सा एक पर्वत देखने को मिलता है, ये माउंट एवरेस्ट बनाया गया है, ठीक है, माउंट एवरेस्ट, और उससे ऊपर लगभग हम तेईस हजार फीट तक पहुँच गए हैं। यहाँ पर, यहाँ पर पाया जाता है हमारा ट्रोपोस्फेयर। देखिए बादल बनाए गए कि बादल वगैरह घटना इसी प्रकार से है। इसके बाद यहाँ पर ये जो परत है वो है हमारी स्ट्रेटोस्फेयर। स्ट्रेटोस्फेयर में आप देखेंगे कि यहाँ पर देखिए ओजोन लेयर लिखा हुआ, छोटे छोटे अक्षरों में लिख रखा है कि ओजोन जो परत पाई जाती है वो किसमें पाई जाती है, समताप मंडल में ही पाई जाती है। तो ओजोन कोई अलग से परत नहीं है, ये ऐसा क्षेत्र है जहाँ पर आपको ओजोन गैस अधिक मिलती है। तो ओजोन अधिक मिलती है इसलिए इसको ओजोन या ओजोनोस्फेयर नाम दिया। स्फेयर तो है ही नहीं, ठीक है, केवल ओजोन गैस की अधिकता पाई जाती है। उसके बाद जब हम इससे और ऊपर जाते हैं तो मिलता है हमें मीजोस्फेयर, मध्य मंडल। मध्य मंडल में क्या है कि जितने भी कह सकते हैं कि जो मिट्रियोज जो है यानी उल्कापिंड जो है यहाँ पर आते हैं और वायुमंडल में प्रवेश करने के बाद वो जल जाते हैं। फिर यहाँ से हम उठते हैं और और ऊपर उठते हैं तो ये आता है थर्मोस्फेयर। थर्मोस्फेयर में एक विशेष घटना करती है जिसे औरा कहते हैं, अरोरा, ठीक है। अरोरा क्या होती है, तो यहाँ पर तो आप देख पा रहे होंगे कि ये एक कलर टाइप दिखता है, कहाँ दिखता है, क्या होता है, उसके बारे में आधे बात करेंगे। फिर है हमारा आइनोस्फेयर, यहाँ पर रेडियो की फ्रीक्वेंसी वापस रिफ्लेक्ट होती है अर्थ की तरफ, और उसके बाद जो नक्षत्र और तारों का मंडल है जिसे वायुमंडल कहा जाता है। यहाँ से वापस देख लेते हैं, ये है हमारा माउंट एवरेस्ट, लगभग 9 किलोमीटर समुद्र तल से ऊँचा। यहाँ से देखिएगा 10 किलोमीटर, ये देख हाइट इन किलोमीटर्स, ठीक है, हाइट इन किलोमीटर्स। और यहाँ पर मैं इसको टेम्परेचर को देख लेता हूँ। ये ये जो लाइन है ये टेम्परेचर को शो करती है, ये लाइन है टेम्परेचर को शो करती है। इस तरफ जो टेम्परेचर है वो माइनस में है और इस तरफ जो होगा वो प्लस में होगा, यानी लाइन जो है, यानी देखिए ये लाइन जो है इस तरफ जा रही है, इस तरफ जा रही है, यानी जैसे जैसे हम हाइट पर जा रहे हैं टेम्परेचर कम हो रहा है, टेम्परेचर कम हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा टेम्परेचर में किसी प्रकार का कोई वेरिएशन नहीं। यहाँ पर देखिएगा टेम्परेचर धीरे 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 इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। उसके बाद मीजोस्फेयर में देखिए टेम्परेचर वापस कम हो रहा है और फिर धीरे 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 थर्मोस्फेयर, एक्सोस्फेयर में टेम्परेचर वापस इंक्रीज हो रहा है, यानी इधर माइनस में जा रहा है और इस तरफ जा रहा है तो आपके प्लस में जा रहा है।
सबसे पहले ट्रोपोस्फेयर, बादल वगैरह सारे सारे इसी में है। फिर आता है हमारा स्ट्रेटोस्फेयर, जिसे कहा जाता है समताप मंडल। समताप मंडल में ही ओजोन गैस की अधिकता पाई जाती है। कहाँ अधिकता पाई जाती है? तो ये जो बेल्ट है लगभग इस बेल्ट में ओजोन मंडल, ओजोन गैस की अधिकता पाई जाती है। इसे ओजोनोस्फेयर नहीं कह सकते, इसे हम ओजोन गैस की अधिकता वाला क्षेत्र कहेंगे। उसके बाद स्ट्रेटोस्फेयर के बाद पॉज, फिर है मिजोस्फेयर, ठीक है। मिजोस्फेयर में टेम्परेचर देखिएगा, अब हाइट को भी यहाँ पर इंडिकेट करते रहते हैं। देखिएगा कि अगर बात करें कि स्ट्रेटोस्फेयर कहाँ पर है तो लगभग हम कह सकते हैं कि ये 50 किलोमीटर की हाइट तक है, 50 किलोमीटर तक की हाइट का। ट्रोपोपॉज की बात करें तो ये लगभग अराउंड 10 किलोमीटर, यानी अर्थ से जब 10 किलोमीटर हाइट की तरफ जाते हैं तब तक हमें ट्रोपोस्फेयर देखने को मिलता है। फिर धरातल से लगभग 50 किलोमीटर तक की हाइट तक जाता है तो हमें स्ट्रेटोस्फेयर देखने को मिलता है। धरातल से हम 80 किलोमीटर की ऊंचाई तक जाते हैं तो हमें मेजोस्फेयर देखने को मिलता है, ठीक है, और उससे भी आगे अलग है। अब यहाँ पर प्रश्न उठता है कि धरातल धरातल से हम करते थे, लेकिन धरातल से ऊंचा कहाँ से स्टार्ट होगा ये भी याद रखना है कि धरातल से लगाकर 10-12 किलोमीटर या 16 किलोमीटर तक तो हमें मिलेगा ट्रोपोस्फेयर। 16 किलोमीटर से 50 किलोमीटर के बीच क्या मिलेगा? पर मैं इसको साफ कर लेता हूँ। हाँ, तो धरातल से 10-12 किलोमीटर तक तो हमें क्या मिलेगा? ट्रोपोस्फेयर मिलेगा। अब यहाँ से लगाकर 10-12 किलोमीटर से लगाकर 50 किलोमीटर तक क्या मिलेगा? यानी इसको मैं रफली कह रहा हूं, 10 से 50 किलोमीटर के बीच में क्या मिलेगा मुझे? स्ट्रेटोस्फेयर मिलेगा। 10 किलोमीटर या 10 से 12 किलोमीटर तक की हाइट तक मुझे क्या मिलेगा? ट्रोपोस्फेयर मिलेगा। इसी प्रकार से मैं कहूं कि 50 से 80 किलोमीटर तक की हाइट तक मुझे क्या मिल रहा है? मुझे मिल रहा है मध्य मंडल, ठीक है। और 80 से 80 से 120 किलोमीटर तक क्या मिल रहा है? थर्मोस्फेयर मिल रहा है। और उसके बाद का जो क्षेत्र है वो एक्सोस्फेयर के अंतर्गत देखने को मिलता है, ठीक है। वार्म अप होते रहे धीरे धीरे ये चीजें एकदम से आप सोचते हो कि इतने ही आंकड़े मेरे दिमाग में आ जाएंगे, मैं कैसे याद रखूं? धीरे धीरे, अभी तक हमने स्टार्ट भी नहीं किया, हम तो केवल वार्म अप कर रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं। अब हम सबसे पहले बात करते हैं, इन चित्रों को समझते हैं। चित्रों के माध्यम से आप पूरी के पूरे कॉन्सेप्ट को समझ लेंगे। यहां पर देखिएगा, हर एक वर्ड को देखना है, अर्थ की लेयर। अब अर्थ जो है इस प्रकार से, ठीक है, गोल है। अब क्षोभ मंडल की बाउंड्री ये यहाँ पर बना दी गई है, यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे लिख रखा है थर्टीन किलोमीटर तक हमारा क्षोभ मंडल है। ये एवरेज लिखते हैं, कई बार देखिएगा। अब यहाँ पर मैं पृथ्वी बना देता हूँ और इस तरफ ये इक्वेटर है, ठीक है। अब इक्वेटर से देखिएगा इसकी जो हाइट है ये यहाँ से, यहाँ से कितनी लिख रखी है, 18 किलोमीटर, ठीक है, ज्यादा है। लेकिन यहाँ से इसकी हाइट देखेंगे तो कम ही होगी। यहाँ से तो इसकी हाइट लगभग कितनी होगी, ये लगभग हो सकती है 6 किलोमीटर, ठीक है, या फिर 7 किलोमीटर कर लेते हैं। अब एवरेज हाइट कितनी होती है, तो हम एवरेज हाइट को अगर निकालें तो अगर ये इक्वेटर से, इक्वेटर से ज्यादा समझ गए ना आप, मैं थोड़ा सा उसको व्हाइट बोर्ड पर आपको समझाता हूँ कि इक्वेटर से ज्यादा क्यों है और यहाँ पर कम क्यों है। देखिएगा, हमने कहा कि अर्थ के ऊपर लेयर पाई जाती है, तो वो किस प्रकार से, मैंने कहा कि ये हमारा अर्थ है और अर्थ के ऊपर मैं यहाँ पर ये कुछ ऐसा है, इसको हम इस प्रकार से समझ सकते हैं। ये हमारा यहाँ पर नॉर्थ पोल और ये साउथ पोल, ये हमारी इक्वेटर की लाइन, ठीक है। अब इसकी हाइट को अगर मैं कैलकुलेट करूँगा तो कहाँ से कैलकुलेट करूँगा, तो मैं कैलकुलेट किस प्रकार से कर रहा हूँ कि अगर इक्वेटर पर खड़ा हूँ मैं और इक्वेटर पर खड़े खड़े कहता हूँ कि यहाँ से जो क्षोभ मंडल है वो कितना ऊँचा है, तो क्षोभ मंडल यहाँ से इतना ऊँचा है, इतना ऊँचा है का अर्थ हो गया ये कितना है, रफली 18, ठीक है। और इसी चीज को मैं यहाँ पर स्पष्ट करूँ कि जो ध्रुव है उन ध्रुवों से ये परत कितनी ऊँची है, तो ध्रुवों से ये परत कितनी है, 6 किलोमीटर है, ठीक है। यहाँ पर 18 किलोमीटर है। अब कहा कि चित्र में 18 नहीं दिख रहे हैं, 13 दिख रहे हैं, तो कैसे हुआ देखिएगा, 18 में कितने जोड़ रहे हैं? छह, बराबर कितने हो गए? चौबीस। चौबीस में इसका एवरेज निकालना है तो कितना हो जाएगा? बारह किलोमीटर। अगर एवरेज हाइट पूछी जाती है कि धरातल से क्षोभ मंडल कितना ऊँचा है, तो रफली बारह तेरह किलोमीटर आ गया। तो बारह तेरह कहाँ से आया? तो इस प्रकार से ये लिख रखा ना तेरह किलोमीटर, ये तेरह किलोमीटर कहाँ से आया? ये तेरह किलोमीटर ऐसा आया, ठीक है। यहाँ पर क्षोभ मंडल या ट्रोपोस्फेयर कहा जाता है, उसकी क्या विशेषता है? देखिए वायुमंडल की घटनाएँ सारी की सारी यहीं घटित होती है। आंधी, तूफान, वर्षा, sand particles, green house effect, जितनी भी जो गैसेज है उनकी डेंसिटी अधिक होना। इसके अलावा इसे संवहन मंडल भी कहा जाता है, कन्वेक्शन जोन कहा जाता है। कन्वेक्शन जोन क्यों कहा जाता है? क्योंकि यहाँ पर इस जोन में पानी गर्म होकर भाप बनता है और भाप बनकर सीधा ऊपर की तरफ जाए। हवाएँ सीधी न दाएँ चलती है न बाएँ चलती है, हवाएँ धरातल से सीधी की सीधी ऊपर वर्टिकली चलती है। तो हवाएँ जब इस प्रकार से वर्टिकली चलती है तो उस प्रकार की प्रक्रिया को हम कन्वेक्शन कहते हैं। कन्वेक्शन यानी संवहन। कन्वेक्शन होगा, उसके बाद क्या होगा? क्लाउड फॉर्मिंग होगी यानी बादल बनेंगे, फिर बादल थोड़ा सी मूव करेंगे धरातल की तरफ और यहाँ पर कंडेंसेशन होगा यानी प्रेसिपिटेशन की प्रोसेस होगी और यहाँ पर बारिश होगी। तो क्षोभ मंडल यानी परिवर्तन मंडल है, बारिश, आंधी, तूफान सारे के सारे यही होते हैं। इसके बाद 50 किलोमीटर वाला क्षेत्र समताप मंडल, क्या विशेषता है? तापमान समान रहता है, मौसमी घटनाएँ नहीं होती हैं, इसलिए जितने भी जो हवाई जहाज हैं नहीं पड़ते, ठीक है। इसी में एक ओजोन परत का क्षेत्र पाया जाता है, इसे ओजोन मंडल कहा जाता है, यानी ओजोन मंडल की या ओजोन गैस की अधिकता पाई जाती है। उसके बाद आता है आपका मध्य मंडल, ठीक है। मध्य मंडल के बाद आता है आयन मंडल। आयन मंडल के अंतर्गत आपके रेडियो फ्रिक्वेंसी या रेडियो तरंगों का परावर्तन होता है। तो इसको इस प्रकार से भी समझ सकते हैं कि हवाई जहाज कहाँ उड़ता है, समताप मंडल में उड़ता है। एस्टेरॉइड्स यानी उल्कापिंड कहाँ आता है, मध्य मंडल में आता है। कहाँ पर रॉकेट्स या फिर जो आपके रेडियो फ्रिक्वेंसी का रिफ्लेक्शन होता है, आयनोस्फीयर होता है, सैटेलाइट कहाँ होता है, आपके एक्सोस्फीयर के अंतर्गत होता है। तो इस प्रकार से वायुमंडल के अंतर्गत विभिन्न प्रकार की परतें पाई जाती है।